प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार। आज जैसे आपको पता ही है हमारा अलंकार अभ्यास का चैप्टर चल रहा है। अभ्यास इसलिए है कि आपको पहले से अलंकार आते हैं और अब उनका एक बार अभ्यास किया जा रहा है। तो आपके सामने उदाहरण दिया जाएगा, उसके साथ साथ आपको उसकी परिभाषा और उसके अंदर जो खास बात है वो बताई जाएगी। तो शुरू करते हैं। यो रहीम जस होत है उपकारी के संग, बाटन वारे कै लगे जो मेहंदी के रंग। जैसे कि उपकारी को यश की प्राप्ति ठीक उसी तरह होनी चाहिए, आ, होनी बताई गई है, जैसे कि मेहंदी बांटने वाले को रंग की प्राप्ति अपने आप ही हो जाती है, मतलब ऑटोमेटिक सिस्टम है। तो यहाँ पे जो उपकारी है वो एक तरह से उपमेय हुआ और मेहंदी बांटने वाले को हम उपमान कह सकते हैं। तो इसमें अलंकार कौन सा हुआ? उदाहरण। उदाहरण में आपने एक बात ध्यान रखनी है, जैसे यहाँ पर ज्यों शब्द आया, ज़्यादातर 95% इसमें ज्यों, जैसे, इस तरह के शब्द आते हैं। जैसे अगर मैं आपको और एग्जाम्पल दूं, ज्यों चितवत ससी और चकोरी देखत ही सुख मानव, जैसे कमल होत अति प्रफुल्लित देखत दर्शन भान, जैसे मगन नाद रस सारंग बधत बधिक बिन बाण। क्लियर है आपको पता चल गया, जैसे, ज्यों, जिस प्रकार, ऐसे शब्द आए होते हैं। अब अगर हम इसकी परिभाषा को देखें तो काव्य में समतावाचक शब्द के रूप साथ उदाहरण देकर किसी बात का समर्थन किया जाए। मतलब उदाहरण देकर, जैसे आपको कोई भी बात मैं उदाहरण देकर बताती हूँ तो वहाँ पर उदाहरण अलंकार है। इसमें और दृष्टांत में सिर्फ समतावाचक शब्द का ही अंतर है, उसके अलावा कुछ अंतर और भी हैं। जब हम दृष्टांत अलंकार को करेंगे, देखिए नाम दोनों का सेम है, लेकिन पर्यायवाची छोटी क्लासेस में माने जा सकते हैं, बड़ी क्लासेस में नहीं माने जा सकते हैं। जैसे आप श्रोता, सुनने वाला, कुछ लोग प्रेक्षक को भी वही मान लेते हैं और दर्शक को भी वही मान लेते हैं, लेकिन नहीं, फ़र्क है। श्रोता सुनने और समझने वाला होता है, प्रेक्षक सुनने, देखने और समझने वाला होता है। उसी तरह से दर्शक देखने और समझने वाला होता है। दर्शक का मतलब वो श्रोता भी है। सबसे पहले पॉइंट क्या हुआ? श्रोता। उससे एक कदम आगे चलें तो दर्शक, और उससे आगे चलें तो प्रेक्षक। जैसे वी वॉच टीवी, वॉच शब्द का प्रयोग होता है, ना कि सी या लुक शब्द का प्रयोग नहीं होता है। क्लियर है सॉरी उदाहरण अलंकार। अब हम अगला करते हैं अर्थांतर न्यास अलंकार।
अर्थांतर न्यास अलंकार में क्या होता है, जहाँ एक बात के समर्थन के लिए दूसरी बात को रखा जाए। आप कहेंगे कि उदाहरण में भी तो सेम बात थी, लेकिन फर्क है। एक बात प्रस्तुत और दूसरी बात अप्रस्तुत, पहला फर्क हो गया। एक बात सामान्य और दूसरी बात विशेष, आपस में एक दूसरे का समर्थन कराया जाए और ज्यों जैसे ऐसे वाले शब्द न हो, ये अर्थांतरन्यास और उदाहरण में फर्क हो गया। तरवर फल नहीं यही न पान, कह कबीर पर काज हित संपत्ति संचही सुजान। मतलब दूसरा जो इसके अंदर कथन है वो सभी पर और प्रथम कथन केवल मात्र पेड़ों और सरोवरों पर ही लागू होता है। ठीक है, तो ये दोनों जो वाक्य हैं एक दूसरे का समर्थन कर रहे हैं, एक दूसरे की बात को क्लियर कर रहे हैं। ठीक है, क्लियर हो गया। एक सामान्य बात हो गई और दूसरी विशेष बात हो गई। एक तो जनरल बात हो गई जैसे सदा सच बोलो, एक विशेष बात हो गई कि मैं सदा सच बोलती हूँ या मैं सदा सच बोलूँगी। वैसे ये बात सच नहीं है, झूठ बहुत बोलती हूँ मैं। शायद आपको समझ आ गया हो, ये तो मैं एक मजाक कर रही थी। अब अगर हम आगे चलें तो उदाहरण मैं लेना चाहूँगी। हाँ, साथी स्वप्न संसार सजाता, या एक और उदाहरण दे देती हूँ इसी का। सम सुबरन सुख माकर सुखद न थोर, सी यह अंग सखी कोमल कनक कठोर। देखिए वर्ण की आवृत्ति हो रही है, बहुत ज़्यादा हो रही है, एक से कहीं ज़्यादा बार हो रही है, तो इस कारण से यहाँ पर वृत्तानुप्रास अलंकार है। वृत्तानुप्रास मतलब वृत्त के आधार पर बार बार घूमकर वही का वही वर्ण बार बार आ रहा है, वृत्त की तरह जैसे गोल गोल घूम रहा है। साथ ही स्वप्न संसार सजाता, स की बार बार आवृत्ति हो रही है। नीचे भी जो बोला सम सुबरन सुख माकर सुखद नथोर, सी अंग सखी कोमल कनक कठोर, स की बार बार आवृत्ति हो रही है, वृत्त की तरह घूम घूम कर आ रहा है, इसलिए यहाँ पर कौन सा अलंकार होगा? वृत्तानुप्रास। देखिए अनुप्रास अलंकार के जो उदाहरण है पांच, सॉरी अनुप्रास अलंकार के पांच भेद माने गए हैं। उन पांचों भेदों में छेकानुप्रास, वृत्तानुप्रास, श्रुत्यानुप्रास, लाटानुप्रास और अंत्यानुप्रास महत्वपूर्ण है, बहुत बार एग्जाम में आए हुए हैं। अब आप ये सोचेंगे कि मुझे अनुप्रास अलंकार तो समझ आ गया है, लेकिन आपको जब वहाँ पे चारों ऑप्शन भी अनुप्रास के ही दिए होंगे, सपोज आपको एक दे दिया पूत कपूत तो का धन संचय, पूत सॉरी पूत सपूत तो का धन संचय और पूत कपूत तो का धन संचय। जैसे यहाँ पर वाक्य सेम आ रहा है लेकिन एक ही शब्द का फर्क है और दोनों का एक अन्य अर्थ भी निकलता है। अगर हम कहें कि पूत के लिए चाहे वो सपूत या कपूत हो धन संचय की आवश्यकता नहीं है, लेकिन अन्वय करने से उसमें जो अर्थ है वो बदल जाता है। और यदि पूत सपूत है तो संचय करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वो स्वयं अपनी योग्यता से अपने लिए धन कमा लेगा। और अगर कपूत है तो वो संचित किया हुआ धन भी बेकार कर देगा। तो दोनों ही सूरत में हमें धन संचय करने की आवश्यकता नहीं है। अब जहाँ कोई वाक्य में शब्दों या वाक्यों की बार दोबारा से आवृ-, आवृत्ति का मतलब ही दोबारा आता है, वाक्यों की अगर आवृत्ति हो और अर्थ में भी कोई अंतर ना हो, लेकिन जब हम उसका अन्वय करें, यहाँ तक बात समझने की लाटानुप्रास और यमक अलंकार दोनों में कंफ्यूजन हो जाती है। आपको ध्यान क्या रखना है कि जब वाक्य की आवृत्ति हो रही है या शब्द की आवृत्ति हो रही है तो अर्थ में तो कोई अंतर ना हो, लेकिन जब उसका अन्वय करें तो अर्थ बदल जाए, तो वहाँ पर लाटानुप्रास अलंकार होता है। अब अगर आपको ये वाला क्वेश्चन के रूप में दिया गया है पूत सपूत, तो आपके सामने ऑप्शन भी चार यही रखे जाएंगे, छेकानुप्रास, वृत्तानुप्रास, श्रुतानुप्रास, लाटानुप्रास या यमक अलंकार, कौन सा अलंकार है। कंफ्यूज बहुत करते हैं। अभी पीछे एचपीएससी का एग्जाम हुआ है तो उसमें उन्होंने क्वेश्चन पूछा अलंकार से संबंधित, विस्मय यह गोदावरी अमृतन को फल देत, केशव जीवन हार की अशेष दुख हरि लेत। और पूछा हुआ है कि इसमें अलंकार कौन सा है, मिलता जुलता सा आंसर है। देखिए विस्मय यह गोदावरी, ये वैसे वाक्य हम काव्य दोष में लेते हैं क्योंकि यहाँ पर विस्मय का अर्थ क्या दिया गया है, विस्मय मतलब जल से युक्त, लेकिन इन्होंने अगर अलंकार में दिया है तो यहाँ ऑप्शन दिए हुए हैं विभावना, विरोधाभास, अतिशयोक्ति और विशेषोक्ति। विरोध की बात हो गई। विस्मय यह गोदावरी अमृतन को फल देत, विस्मय और अमृत, ठीक है, विरोधाभास हो गया। उसके अलावा भी इसमें विरोधाभास है, तो बहुत ध्यान से करना पड़ता है। जब चार ऑप्शन मिलते जुलते दिए होते हैं तो उनमें से आंसर निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो आपके एग्जाम्स के लिए बेस्ट ऑफ लक। और पिछले जो हमारे वीडियो के क्वेश्चन थे वो मैं अब आपके सामने दोहराती हूँ। एक क्वेश्चन था, बिनु भूषण मन को हरे युवती काम की एन, बिना भूषण के ही मन को हर रही है, अलग बात हो गई, हम अलंकार ही कर रहे हैं तो ये तो क्लियर ही है कि इसमें विभावना अलंकार है। और उसमें था करत करत अभ्यास के जड़मती होत सुजान, रसरी आवत जाते सिल पर परत निशान। तो इसमें कौन सा है? दृष्टांत। आज ही हमने किया है, कौन सा हुआ? दृष्टांत। आशा एक राम की दूजी आस निराश, पानी महा घर करे तो भी मरे पियास। सॉरी, ये दृष्टांत हमने आज नहीं किया है, मैंने गलत बोल दिया, हमने उदाहरण किया है, हम सॉरी, दृष्टांत हम नेक्स्ट टाइम कर लेंगे। बहुत अच्छा और बहुत आसान है। आशा एक राम की दूजी आस निराश, पानी महा घर करे तो भी मरे पियास। अगर पानी में भी घर कर ले तो भी प्यासा ही मरेगा। यहाँ पर है विशेषोक्ति अलंकार। ठीक है, पिछले के आपको आंसर मिल गए, कुछ बच्चों ने आंसर बिल्कुल सही भी दिए हैं, लेकिन आपको करेक्ट कर लीजिए। और आज के लिए मैं अगर आपसे क्वेश्चंस पूछ रही हूँ तो आप उनके आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिए। अगर आपको अलंकार दोबारा से और अच्छे से पढ़ना है तो वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, या फिर किस अलंकार में आपको प्रॉब्लम है, या फिर अलंकार संप्रदाय जो भामा जी का है उसे आप पढ़ना चाहते हैं वो भी बताइए। तो आपकी हेल्प करने के लिए तैयार हूँ, कृपया आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको समझ आ रहा है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। आपका एक लाइक जो है वो हमें बहुत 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 प्रोत्साहन देता है, उससे और बेटर करने की हमारी इच्छा बढ़ जाती है। लेकिन जब आप सिर्फ वीडियो देख के चले जाते हैं, हमें लगता है इतने लोगों ने देखा और लाइक नहीं किया तो शायद ये टॉपिक इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, उनका पसंद नहीं आ रहा है, हम कोशिश करते हैं टॉपिक चेंज कर लें या कुछ और कर लें। पढ़ाना तो है ही, क्योंकि पढ़ाने की तो अंदर से इतनी उत्सुकता रहती है, कहीं अच्छे से सिलेक्शन हो नहीं पाई तो वो एक जो पढ़ाने का शौक़ है, इच्छा है, वो यहाँ पूरी होती है। अब क्या करें, विद्यार्थी को पढ़ाने का बहुत अंदर से रहता है कि हाँ जो पढ़ना चाहता है क्यों ना उसे पढ़ाया जाए। और मुझे तो यूट्यूब का ऑप्शन इतना अच्छा लगता है, मुझे खुद के जो टॉपिक नहीं होते मैं यूट्यूब से क्लियर करती हूँ। बुक्स हैं, सब कुछ है, लेकिन वो कहते हैं ना गुरु की महिमा अनंत, अनंत किए उपकार। बिना कुछ मेहनत किए आप जो चीज़ को आधा घंटा लगा के पढ़ेंगे वो आप टीचर के पास पाँच से दस मिनट में बैठ के पढ़ सकते हैं। बहुत से बच्चे तो अब ये सेमेस्टर सिस्टम स्टार्ट हो गया, बहुत से बच्चे तो पूरे सेमेस्टर का केवल पाँच दिन में भी पढ़ के एग्ज़ाम दे देते हैं और पास हो जाते हैं। पाँच दिन में टीचर से पूछ लेते हैं सर ये ये ऐसे कैसे होगा, वो इतना आसानी से बता देते हैं। कई बार मैंने वीडियो भी देखी है कि नेट की तैयारी करें पाँच दिन में, तीस दिन में, वैसे तो नहीं हो पाती है। मैं सच कहूँ तो आप अगर क्वालिफाई कर भी लेते हैं तुक्का लगा के, तो आपको कभी ना कभी उन टॉपिक्स को क्लियर करना पड़ेगा। First you make yourself perfect, ठीक है। ज़्यादा हो गया, I am sorry. चलिए आपके लिए क्वेश्चंस हैं। वह भी अपने वरद करों से उनके ही अभिशाप मिटाती। वह भी अपने वरद करों से उनके ही अभिशाप मिटाती। ठीक है, आपने इसमें आ, बताना है कौन सा अलंकार है कमेंट करके, और आपको मैं क्लियर कर दूं कि ये जो है ये अनुप्रास के भेद में से ही एक है। उसके अलावा रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाई। पिछला था पद्म सिंह शर्मा कमलेश जी का और ये है तुलसीदास जी का, और इसमें भी अनुप्रास के भेदों में से ही एक भेद है।
जो इसका आंसर है। ठीक है, तुलसीदास सहित निशिदिन देखत तुम्हारी निठुराई। तुलसीदास सहित निशिदिन देखत तुम्हारी निठुराई, ये भी अनुप्रास के उदाहरण में से ही है। तो आपके लिए आज का जो है इनमें से आप अनुप्रास के उदाहरण में से ही आंसर दीजिए। Thank you and best of luck.